नमस्कार दोस्तों इस भी फ्लोर्ण टेक्निकल पर अपके श्वागत है नहीं दोस्तों में आज सेंट गोबिन वेपर इपोक्षिक राउटिंग टैल्स के जोन्तों में कैसे बरा लेता है उसके बारे भी बताने हो रहा हूं अगर आप दूसरा कंपली का भी बहाए हो तो आप इस वीडियो बहुत ही अच्छा क्राम आएगा बिल्कुल भी इसकीप नहीं कीजिए यह ने बहुत ही स्वाड में बहुत ही अच्छी से बनाया है दोस्तों अगर आपको शेंट गोबिन वेपर इंडिया में किसी भी कॉर् दिवर आपको चार पांति में मिल जाएगा सेंट गोबिन वेपर सी कंपोनेंट आता है बहुत अच्छा और बहुत सस्ता बहुत स्यांदार 100% स्केंट फ्री वाटर फ्रूप टेमिकल इन टेम्परेचर रेशिस्टेंट डबल स्क्रॉंग जिवानों को दिरोधर ग्रेक फ दोस्तों सबस्बेले टैल्स को चाहिए बूरी मे 내가 अनाव्श्यक पच्रिय को निकल लेना चाहिए और जोन्तों में अगर पाने Şu, तो सुथा लेना चाहिए अगर जिन एक खार्णर किसी बतन में एक मिनट तक अच्छे से मुख्ष कर देंके लग मटशे जब कर दो में एक मुख्ष कर दो का टाओंगी कर दो कर दो का दो कर दो किसी थीजेश्ट कर दोक्तिश प्रद़ कर दो जब कर दो हैं पिक्स होने के बाद में चिकुण चिश कब से रेजिन और हाड़नर डाल रहे हैं उसी कब से 6 या 7 प्रप्र पाउडर डाल ने ने चलिए रेजिन हाड़नर और पाउडर को अच्छे से मिलाने चाहिए इसके बाद में रबर इसके बर्शे या फिर विलापुटी पत्रेशे टैल्स की स्पेस में दबा दबा के बढ़ना चाहिए बढ़ने के बाद में आदे बिंटे के अंदर अंदर साफ कर लेना चाहिए जियान रखे इस्पंज को पानी से इत गिला तरकी जो अन्तों के गोल गुवाना चाहिए गोल गुवाने से जो बहुत अच्छे से फिनिशिंग आएगा और फिर इसके गुवाने के बाद में कोटन के कपड़े से टैस को और जोन को अच्छे से साफ्टर लेने चाहिए साफ्टर भूने के बाद में चोन के उपर खांगुली से जोन के बाद से पूरा लेवल कर देए पूरा एक लेवल देखेगा उपर खाबर में दूस्तों अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लेगे प्लीज लाइक कीजिए अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं जेए तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए अगर जेहिं जेगर बंदे मात्रमा क्रिफ प्लीज झाल्ड़ कीजिए क्रिफ बंदे मात्रमी अगर तो प्लीज बंदे खाबर चैनल को सब्सक्राइब